फ्रेंड्स, आज का वीडियो में uh, मैं जो चीज़ आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, this the topics is how to you make entry in swing trading position and what would be your exit strategy, और किस हिसाब से आप swing trading में अपना पोजीशन uh, बना सकता है और क्या आपका टारगेट रहेगा, ये चीज़ uh, मैं आपसे सिंपल uh, तरीका से uh, सिखाने का कोशिश करूँगा। और जो इस आ, मतलब वीडियो के दौरान हम लोग एनालाइज करने का कोशिश करेंगे तो मेरा ये जो मेन फोकस रहेगा प्राइस एक्शन के ऊपर और किस हिसाब से आप मार्केट को इंटरप्रेट कर सकते हैं considering price spread and volume and overall structure of the market, और आपको market structures uh, किस हिसाब से डिफाइन करना है मैं आपसे इस वीडियो के दौरान uh, एक एक करके बताऊंगा। अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो फॉलो किए होंगे तो मैं आ, हर वीडियो में market structure के बारे में बताता हूं और जो भी मैं टारगेट आपसे देता हूं, चाहे वो डे ट्रेडिंग या swing trading, ये बेस्ड ऑन market structures. तो market structures आपको किस हिसाब से प्लॉट करना है और कौन सा लेवल पे आ, क्या मतलब मतलब आपको एंट्री जो लेना है, क्या आपका थॉट प्रोसेस रहेगा, मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। ये वीडियो थोड़ा लेंदी हो सकता है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को पूरा देखिए और प्राइस एक्शन को आ, समझने का कोशिश करेंगे, जो आपको आने वाले ट्रेडिंग के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेंगे और आप आ, मतलब सस्टेनेबल वे में कंसिस्टेंटली swing trading से अपना इनकम जनरेट कर। आ, दोस्तों मैंने एक चार्ट आपका सामने ओपन करके रखा है और बेस्ड ऑन that chart पहले हम लोग कोशिश करेंगे कि इस चार्ट को थोड़ा प्लॉट करने के लिए, प्लॉट इन द सेंस कि इस चार्ट के अंदर क्या प्राइस स्ट्रक्चर है, ये कौन सा आ, मतलब पॉइंट से प्राइस को सपोर्ट मिला या प्राइस आ, कौन सा लेवल रेजिस्टेंस के तरह काम किया है, ये थोड़ा पहले हम लोग प्लॉट कर लेंगे और जो कि आगे हम लोग को ट्रेडिंग डिसीजन लेने में इजी रहेगा। और मैं आपको बताऊंगा क्या आपका थॉट प्रोसेस रहेगा उस एंट्री को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो मेरा वीडियो थोड़ा लेंदी हो सकता है, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को थोड़ा पूरा देखिए और प्राइस एक्शन को थोड़ा समझने की कोशिश करने के लिए। और ये आपको आगे आपका जो swing trading जो रहेगा, इस swing trading में अगर आप इस स्ट्रैटेजी को इनकॉर्पोरेट करेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। तो देखते हैं दोस्तों, ये जो चार्ट मैंने ऑलरेडी प्लॉट करके रखा है, मतलब पहले मैं इस स्टॉक के अंदर क्या प्राइस स्ट्रक्चर है ये मैं प्लॉट करने का कोशिश करूंगा। और देखिए दोस्तों, प्राइस अगर मार्केट स्ट्रक्चर अगर आपको प्लॉट करना है तो आपको सीधा मेन जो प्रीवियस या तो इमीडिएट जो आ, मतलब प्राइस का जो स्विंग हाई पॉइंट या लो पॉइंट है ये पहले आपको मेजर मार्क करना पड़ेगा। तो मान के चलिए ये जो मैंने स्ट्रक्चर्स मतलब प्राइस जो हम लोग को दिखाई दे रहा है तो इस पॉइंट पे हम लोग एक लो दिखाई दे रहा है और इस ये मेरा एक्सट्रीम हाई है। और उसके बाद इस मतलब ये जो स्विंग हाई और स्विंग लो है इसके अंदर जो माइनर मेरे को जो स्ट्रक्चर्स मिल रहा है हम लोग इस स्ट्रक्चर्स को पहले प्लॉट कर, कर लेंगे और अकॉर्डिंगली हम लोग कोशिश करेंगे कि अगर हम लोग को क्या ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहा है उस हिसाब से एग्जीक्यूट करने के लिए। तो मान के चलिए कि प्राइस ओवरऑल जो अगर आप प्राइस को थोड़ा जूम इन करके देखेंगे तो आपको लग रहा है कि ये जो प्राइस है थोड़ा फॉर मतलब ये देखने से ही पता चल रहा है कि ये डाउन ट्रेंड में प्रिंट कर रहा है, क्योंकि देखिए आप प्राइस के अंदर जो पैटर्न बन रहा है ये लो था, फिर इसके बाद देखिए ये भी एक आ, मतलब हाई है इस आ, मतलब स्टॉक का, फिर आप देखिए एक lower high pattern sorry lower low pattern form किया, उसके बाद देखिए मतलब लोअर हाई, फिर इसके लोअर लो लोअर हाई, तो लोअर लो या लोअर हाई पैटर्न जब फॉर्म करता है तो इस आ, मतलब उस आ, किसी भी स्टॉक के अंदर अगर आपको इस पैटर्न मिलेगा तो आपको क्लियर कट इंडिकेशन मिलेगा कि प्राइस के अंदर एक डाउन ट्रेंड मतलब देखने को मिल रहा है। और आप देखिए कि प्राइस इधर एक मेजर मतलब लो आ, बनाने के बाद प्राइस कोशिश कर रहा है ऊपर प्रिंट करने के लिए और उसके बाद देखिए प्राइस प्राइस धीरे धीरे फिर नीचे की तरफ प्रिंट किया है। अगर मान के चलिए आपको इस लेवल से प्राइस मतलब आपको एंट्री लेना है तो क्या आपका एंट्री स्ट्रैटेजी रहेगा मैं आपको बताऊंगा। तो ये एंट्री एग्जीक्यूट करने के लिए पहले आपको प्राइस का क्या स्ट्रक्चर है ये देख, देखना पड़ेगा। तो हम लोग इस चार्ट के अंदर जो मेजर जो market structures है मैंने ऑलरेडी प्लॉट कर लिया है और अभी हम लोग Price spread को या तो जो कैंडल्स जो बन रहा है कैंडल को थोड़ा वॉच करने का कोशिश करेंगे और अकॉर्डिंगली इस कैंडल के, के साथ साथ Volume क्या हम लोगों को दिखाई दे रहा है ये भी हम लोग थोड़ा इंटरप्रिट करने का कोशिश करते हैं। तो मैं इस जो चार्ट को थोड़ा अगर ऑटो प्ले ऑन करता हूँ, आप देखिए रिप्ले मोड में तो किस हिसाब से प्राइस के अंदर पैटर्न देखने को मिल रहा है। आ, दोस्तों देखिए ये जो लेवल है मार्केट स्ट्रक्चर है और देखिए प्राइस ये नीचे के तरफ आ, मतलब आ, मतलब प्रिंट करने का कोशिश कर रहा है और ओवरऑल ट्रेंड इसका डाउन है और प्राइस के अंदर भी देखिए Volume के साथ प्राइस नीचे तोड़ने का कोशिश कर रहा है। तो अगर हम लोगों को जो अगर एंट्री लेना है, मान के चलिए अगर हम लोग को लो मतलब एंट्री शॉर्ट पोजीशन लेना है। तो शॉर्ट पोजीशन लेने के लिए हम लोग ऐसा कैंडल देख के तुरंत कोई एंट्री डिसीजन नहीं लेंगे। हम लोग देखेंगे इस लेवल ब्रीच करने के बाद प्राइस के अंदर क्या रिएक्शन हो रहा है, पुल बैक कितना तक मिल रहा है, और उसके बाद Volume के साथ अगर कोई हम लोग को फिर से एंट्री कैंडल दिखाई देगा तब जाके हम लोग इस स्टॉक के अंदर एंट्री ले सकता है। तो फिलहाल इस स्टॉक में अगर आप देखिए क्लियर कट एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है, लेकिन ये डाउन ट्रेंड या market structures देख के तुरंत हम लोग कोई ट्रेडिंग डिसीजन नहीं लेंगे। हम लोग को थोड़ा Volume को थोड़ा इंटरप्रेट करना पड़ेगा। आप देखिए मैंने इस चार्ट को थोड़ा जूम जूम आउट किया, आप देखिए कि प्राइस के अंदर ये जो दो कॉन्जिक्यूटिव बेरिश कैंडल है और प्रीवियस जो आप कैंडल को थोड़ा देखिए, कैंडल का जो spread है और ये जो दो कॉन्जिक्यूटिव जो बेरिश कैंडल था, इस कैंडल में कैंडल का spread भी थोड़ा आ, मतलब ज़्यादा है और ये जो Volume भी आप देखिए कॉम्पेरेटिव ये जो प्रीवियस जो Volume था Volume से भी ये आ, मतलब इंक्रीज्ड Volume के साथ प्रिंट होते हुए दिखाई दिया है। तो हम लोगों को थोड़ा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा और अकॉर्डिंगली हम लोगों को अगर कोई सूटेबल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा तभी जाके हम लोग इस स्टॉक के अंदर अपना पोजीशन बनाएंगे। तो देख लेते हैं कि प्राइस किस हिसाब से प्रिंट कर रहा है पैटर्न को। प्राइस नीचे की तरफ ही प्रिंट कर रहा है। दोस्तों देखिए प्राइस फिलहाल ये जो लेवल था इस लेवल से प्राइस को एक सपोर्ट मतलब प्राइस इस लेवल ये जो डाउन ट्रेंड एक जो मूव था, डाउन ट्रेंड मूव के बाद प्राइस ने एक इंक्रीज्ड Volume के साथ एक बुलिश क्लोज दिया है। और अगर हम लोग इस लेवल पे आ, क्या ट्रेडिंग डिसीजन लेंगे ये थोड़ा देखना पड़ेगा। मान के चलिए कि अगर देखिए अगर मैं जो आपसे मतलब प्राइस सेक्शन के बारे में शेयर कर रहा हूँ, आपका एनालिसिस एकदम सिंपल तरीका से होना चाहिए और आपको कोई इसके अंदर ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करके सोचना नहीं है। अगर आप किसी भी प्राइस एक्शन को एनालिसिस करेंगे, आप प्राइस एक्शन में एफोर्ट के साथ रिजल्ट को थोड़ा एनालिसिस। तो देखिए दोस्तों ये जो कैंडल हम लोगों को दिखाई दिया विथ इंक्रीज्ड Volume, अगर इस लेवल को आ, प्राइस को तोड़ना है तो अकॉर्डिंगली इस Volume से ज़्यादा या तो इस लेवल मतलब सिमिलर Volume हम लोगों को देखना चाहिए कि देखिए इस लेवल पे ये जो Volume था इस Volume पे और जो कैंडल फॉर्म हुआ है इस कैंडल से भी प्राइस ने ये जो मार्केट स्ट्रक्चर है करीब 520 ये जो लेवल है इस लेवल को तोड़ नहीं पाया। तो आगे आने वाले टाइम पे इस, इस अगर इस कोई bullish candle with increased volume हम लोगों को दिखाई देता है और इस लेवल को सक्सेसफुली तोड़ पाता है तभी जाके हम लोग सोच सकते हैं कि इस स्टॉक के अंदर लॉन्ग पोजीशन लेने के लिए। फिलहाल ओवरऑल जो मार्केट का सेंटीमेंट है ये थोड़ा बेरिश है और प्राइस के अंदर भी देखिए कॉन्जिक्यूटिव फाइव डेज मतलब आ, एक बेरिश मूव देने के बाद प्राइस के अंदर एक पुल बैक हम लोग नोटिस किया है। और अभी इस जगह पे आपको थोड़ा एनालाइज करना पड़ेगा कि ये जो पुल बैक हुआ है पुल बैक का एक्सटेंट कितना था ये हम लोग को मतलब जांच करना पड़ेगा। तो मैं इस लेवल से मतलब जहाँ से इसका हाई था, इस हाई से प्राइस का ये जो लो मतलब जो लो है इसको प्लॉट कर लिया। अभी देखिए कि ये जो ड्यूरिंग फाइव डेज में प्राइस के अंदर करीब 107 पॉइंट सॉरी करीब 117 पॉइंट का हम लोगों को एक आ, मतलब डाउन फॉल देखने को मिला। उसके बाद ये जो कैंडल विथ इंक्रीज्ड Volume हम लोग को दिखाई दे रहा है, इसके अंदर एक पुल बैक मिला है और ये पुल बैक कितना तक आ, मतलब करेक्शन हुआ ये हम लोग थोड़ा देख, एक सेकेंड मैं थोड़ा कलर को चेंज कर देता हूँ जो कि आपको समझने में इजी हो जाएगा। अब देखिए ये जो आ, टोटल जो इस आ, मतलब जो डाउन मूव था ये करीब 117 के आसपास है और ये जो पुल बैक हम लोगों को देखने को मिला, अगर इस लेवल से मैं आ, चार्ट को थोड़ा प्लॉट करूँगा तो ये जो हाई था थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, तो ये करीब फिफ्टी वन पॉइंट का हम लोग को एक आ, मतलब पुल बैक देखने को मिला। तो ये ओवरऑल मतलब बिलो मतलब fifty percent of that pull back हम लोग को देखने को मिला। उसका मतलब क्या है कि आ, दोस्तों मैं आप पे एक चीज़ मतलब थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि किसी भी स्टॉक के अंदर अगर पुल बैक आपको फिफ्टी परसेंट से बिलो मिलता है तो इस स्टॉक के अंदर हम लोग थोड़ा बहुत मतलब टू लेग करेक्शन देख सकता है। उसके बाद प्राइस इसका जो मेन डायरेक्शन है, मेन डायरेक्शन का तरफ प्रिंट करेगा। तो इस लेवल से मतलब प्राइस को हम लोग को एनालिसिस करना पड़ेगा कि इस लेवल को तो सक्सेसफुली तोड़ पाता है या और या तो ये जो स्विंग जो आ, मतलब करेक्शन था, ये करेक्शन अगर सक्सेसफुल मतलब ये जो लेवल को ब्रीच नहीं करेगा तो प्राइस धीरे धीरे नीचे फिर से अपना प्रिंट चालू करेगा, keeping in considering the main direction. तो इसमें आपका जो टारगेट रहेगा, अगर मान के चले ये जो लेवल रहेगा इस लेवल से प्राइस को फिर से रिजेक्शन मिलता है तो आपको टू दैट एक्सटेंट ये, ये आपको टारगेट मिल सकता है करीब 117 का। और बेस्ड ऑन मार्केट स्ट्रक्चर आपको ये 380 तक भी आपको टारगेट मिल सकता है। तो एज पर मेजर्ड मूव ये इसके अंदर प्राइस 40 मतलब करीब 400 अप्रोक्सीमेटली मतलब डाउन मूव हम लोगों को देखने को मिल सकता है, लेकिन बेस्ड ऑन मार्केट स्ट्रक्चर हम लोगों को 380 तक भी पॉइंट मिल सकता है। तो इस लेवल पे मैं फिर से ऑटो प्ले ऑन करता हूँ, आप रिप्ले को ऑन करता हूँ, आप देखिए किस तरह से प्राइस प्रिंट कर रहा है। दोस्तों देखिए प्राइस के अंदर ये जो आ, मतलब डाउन मूव था ये अभी भी इंटैक्ट है और प्राइस कोशिश कर रहा है कि इस लेवल को तोड़ने के लिए।
दोस्तों देखिए ये लेवल अभी जो मैं बता रहा हूँ इस लेवल पे हम लोगों को कोई आ, मतलब सक्सेसफुल कोई एंट्री कैंडल नहीं दिखाई दिया है। और अभी प्राइस जो फ़िलहाल एक ट्रेंड कर रहा है ये एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो इस लेवल पे आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा कि प्राइस कौन सा लेवल पे आ, मतलब ब्रेकआउट दे रहा है। कि ये जो अगर आप आ, इसको एनालाइज करेंगे, मान के चलिए कि प्राइस के अंदर ये कॉन्जिक्यूटिव ट्वेंटी डेज़ का जो ट्रेनिंग चल रहा था, तो इस कॉन्जिक्यूटिव ट्वेंटी डेज़ के अंदर प्राइस के प्राइस के अंदर एक हम लोगों को रेंज बाउंड ट्रेंड देखने को मिला है। तो इसमें क्या होता है कि अगर किसी भी डायरेक्शन में प्राइस प्राइस ब्रेकआउट देगा तो हम लोगों को उसी डायरेक्शन को ही फॉलो करना है। तो फिलहाल इस लेवल पे हम लोग कोई एंट्री नहीं लेंगे और प्राइस को हम लोग थोड़ा वॉच करेंगे। देखिए दोस्तों इस लेवल अभी भी ये रेंज को तोड़ नहीं पाया और फिर विद इन दैट रेंज ये ट्रेंड मतलब ट्रेड कर रहा है। और एक चीज़ आप दोस्तों देखिए कि ये जो ट्रेडिंग रेंज पे जो प्राइस ट्रेड कर रहा है तो कौन सा पॉइंट पे प्राइस मल्टीपल टाइम हिट कर रहा है। अभी देखिए कि ये जो प्राइस जो प्रिंट कर रहा है ये मल्टीपल टाइम लोअर मतलब जो आ, ये जो ट्रेंड चैनल है तो इस ट्रेंड चैनल का लोअर पोर्शन में मल्टीपल टाइम ये प्राइस प्रिंट करते जा रहा है और प्राइस का ओवरऑल जो ट्रेंड है ये बेरिश है। तो हम लोग थोड़ा बेरिश व्यू लेके चल सकता है, लेकिन अभी भी हम लोग को कोई एंट्री कैंडल नहीं मिला है तो हम लोग इस स्टॉक के अंदर कोई एंट्री पोजीशन नहीं। दोस्तों देखिए ये जो ट्रेंड, ये जो रेंज बाउंड मतलब ये जो रेंज के अंदर टाइट रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा था, उसके बाद देखिए प्राइस के अंदर इंक्रीज्ड Volume के साथ ये ब्रेकआउट मिला है। तो हम लोग इस लेवल से मतलब इस एंट्री मतलब इस कैंडल से थोड़ा मतलब जो हम लोग का एंट्री रहेगा ये एंट्री हम लोग एग्जीक्यूट कर सकते हैं और हम लोग कोशिश कर सकते हैं कि इस लेवल को अगर प्राइस ने तोड़ेगा, मान के चलिए फोर फोर्टी पॉइंट सेवेंटी फाइव इसका लो था तो फोर फोर्टी पॉइंट का नीचे थोड़ा हम लोग एक दो पॉइंट नीचे इसको कर देंगे। सेकंड इस कैंडल के अंदर जो लो हम लोग को दिखाई दे रहा है four forty four forty point seventy five, तो फोर फोर्टी पॉइंट सेवेंटी फाइव के थोड़ा बहुत नीचे हम लोग इसको एंट्री कैंडल के हिसाब से कर सकते हैं। मान के चलिए हम लोग इसको फोर थर्टी नाइन या फोर फोर्टी हम लोग का एंट्री रहेगा अगर बिलो दैट लेवल अगर प्राइस क्लो, मतलब क्लोजिंग होता है। और हमारा जो टारगेट रहेगा बेस्ड ऑन मार्केट स्ट्रक्चर हम लोग को ये 400 से लेके 380 तक हम लोग को टारगेट मिल सकता है। तो देखते हैं दोस्तों प्राइस किस हिसाब से पैटर्न फॉलो कर रहा है, किस हिसाब से पैटर्न को ट्रेड कर रहा है।
देखिए दोस्तों, आपको जो टारगेट मिल गया था, तो ये Swing Trading में जो आपने जो टारगेट, या तो हम लोग जो टारगेट सेट किया था करीब 400 के आसपास, ये 400 टारगेट हम लोगों को मिल गया। अगर मान के चलिए इस लेवल से अगर हम एंट्री लेते तो हम लोगों का जो टारगेट था ये करीब 400 अचीव हो, मतलब होने का चांस पक्का था। और मैंने मैंने मतलब मेरा जो Swing Trading का वीडियो जो मैं पोस्ट करता हूँ, आप देखिएगा कि मैं Swing Trading में आ, कोई भी स्टॉप लॉस मेंटेन करना प्रेफर नहीं करता हूँ, क्योंकि मैंने आ, जो फॉर देखिए मेरे को आ, मतलब ट्रेडिंग के बारे में मैं आ, मतलब अभी भी मैं बिगिनर्स हूँ, मैं अभी भी सीख रहा हूँ। और जो भी मैं प्रोफेशनल मतलब ट्रेडर्स का बुक्स जो रीड किया, चाहे लैरी कोनर्स बोलिए या जो भी लीडिंग एमिनेंट जो ट्रेडर्स है, उनसे एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स है वो स्टॉप लॉस ऐसे प्लेस नहीं करते। और अगर मान मान के चलिए अगर आपका बियॉन्ड एंटिसिपेशन प्राइस प्रिंट हो रहा है, तब आप थोड़ा बहुत लॉस बुकिंग करके या तो आ, मतलब ब्रेक इवन पॉइंट पे आप अपना ट्रेड को क्लोज कर सकता है। तो इसलिए मैंने जब एंट्री लेने का सोचा था कि करीब 440 के आसपास, तो उस टाइम मैंने कोई स्टॉप लॉस मेंटेन नहीं किया। मैंने ऐसे ही स्टॉक पोजीशन को आ, मतलब शॉर्ट के लिए आ, सोचा है और मेरा टारगेट था करीब 400 से लेके 380। और आप देखिए ड्यूरिंग जब मैंने एंट्री अगर मान के चलिए मैंने हम लोग अगर एंट्री को एग्जीक्यूट करते थे तो ये जो ले जो हम लोग को टारगेट आ, मिल गया करीब ट्वेंटी थ्री थ्री डेज में हम लोग को टारगेट मिल गया। और ये आ, आपका जो पॉइंट है करीब थर्टी एट पॉइंट के आसपास मिल गया। और बेस्ड ऑन मार्केट स्ट्रक्चर हम लोग को ये थ्री एटी भी मिल सकता है कि एज पर ये जो कैंडल जो जिस हिसाब से फॉर्म हो रहा है, प्राइस एक्शन जिस हिसाब से हम लोग को अनफोल्ड होते हुए दिखाई दे रहा है, तो हो सके कि इस लेवल को और अभी हम लोग थोड़ा मतलब एंट्री को और भी अगर होल्ड करेंगे तो ये जो लेवल है करीब थ्री एटी, ये थ्री एटी को भी टच कर जाएगा। तो चलिए दो, दोस्तों देख लेते हैं कि ये टच करता है कि नहीं। देखिए दोस्तों ये 380 भी टच कर गया। तो स्विंग पॉइंट में आपको थोड़ा पेशेंसली मतलब वेट करना पड़ेगा कि कौन सा लेवल पे प्राइस प्रिंट कर रहा है और बेस्ड ऑन मार्केट स्ट्रक्चर ही आपको एंट्री लेना है। दोस्तों हम लोग इसी चार्ट को ही थोड़ा कंटिन्यू फॉलो करेंगे और मार्केट स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करेंगे और किस हिसाब से एंट्री आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो थोड़ा लेंदी रहेगा, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को पूरा देखिए और अकॉर्डिंगली अगर इस चीज़ को आ, मतलब आ, मतलब सही तरीका से आ, सीख पाएंगे और सिंपल तरीका से आप ट्रेड को एनालिसिस करेंगे तो आपका विनिंग रेशियो या विनिंग रेट ज़्यादा रहेगा और सस्टेनेबल वे में आप swing Trading से आपका इनकम जनरेट कर सकता है सक्सेसफुली। तो देखिए चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि प्राइस किस हिसाब से पैटर्न फॉलो कर रहा है और हम लोग मतलब वेट करेंगे कि प्रॉपर एंट्री अपॉर्चुनिटीज़ के लिए और अकॉर्डिंगली हम लोग ट्रेड उस मतलब मतलब बेस्ड ऑन प्राइस स्ट्रक्चर और based on volume and along with जो ये जो Price spread या तो कैंडल को मतलब एक साथ मतलब इंटर मतलब इनकॉर्पोरेट करके एनालिसिस करने के लिए और अकॉर्डिंगली हम लोग इस ट्रेड में ये मतलब एग्जीक्यूट करेंगे या तो एंट्री करेंगे। तो मैं फिर से ये रिप्ले को ऑन करता हूँ थोड़ा समझने के लिए। आप देखिए फिलहाल ये जो एक कैंडल हम लोग को दिखाई दिया एक बिग बे मतलब bullish candle with increased volume. अगर आप देखेंगे कि ये जो कंसेक्यूटिव ये जो ट्रेडिंग हुआ था करीब 88 डेज में जो Volume हम लोग को देखने को मिला था, उसके बाद आप देखिए कि आज ये जो Volume करीब फोर्थ जनवरी मतलब 2017 में हम लोग को देखने को मिला। इस कैंडल के साथ, इस Volume के साथ प्राइस का ये जो ओवरऑल एक जो डाउन ट्रेंड था, ये डाउन ट्रेंड ख़त्म हो गया। और प्राइस आप देखिए कि ये जो डाउन मतलब इस कैंडल के दौरान प्राइस का ये जो रेंज के अंदर जो प्राइस प्रिंट हो रहा था, इस मतलब मार्केट का सेंटिमेंट ही थोड़ा चेंज हो गया। और हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि इस प्राइस के अंदर एक ऑपोजिट मतलब रिवर्सल ट्रेंड का, और इसके लिए हम लोग थोड़ा प्रॉपर एंट्री कैंडल के लिए वेट करेंगे। और आप देखिए कि इस कैंडल के दौरान मतलब जो पॉइंट उछाल हम लोगों को देखने को मिला करीब 52 पॉइंट के आसपास हम लोग एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला विथ इंक्रीज्ड Volume. तो इस स्टॉक के अंदर हम हम लोग वेट करेंगे, कोई हम लोग को अगर लॉन्ग एंट्री अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा और उसी हिसाब से हम इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे। तो मार्केट स्ट्रक्चर को फिर से मैं हम लोग अपलोड कर लेते हैं, जो भी इस लेवल से प्राइस को आप मतलब जो पैटर्न हम लोगों को दिखाई दिया और किस लेवल से प्राइस को सपोर्ट या रेजिस्टेंस मिला, जैसे ये लेवल भी मैंने प्लॉट कर दिया और प्रीवियसली जो लेवल ऑलरेडी मैंने आ, आ, मतलब प्लॉट करके रखा है। और अभी हम लोग वेट करेंगे कि इस कैंडल फॉर्म होने के बाद प्राइस के अंदर हम लोग एक पुल बैक एक्सपेक्ट करेंगे और प्राइस अगर करीब 35% से लो पुल बैक होता है तो ज़रूर हम लोग को एक वन लेग करेक्शन मिलेगा और हम लोग को एक अच्छा खासा एंट्री अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल सकता है। और टारगेट क्या रहेगा दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि अगर इस मतलब कैंडल से ये तो ये जो कैंडल फॉर्म हुआ है तो हम लोग स्ट्रेट में ये जो कैंडल का जो साइज है और प्राइस मान के चले कि प्राइस अगर इस लेवल से भी पुल बैक मिलता है तो हम लोग को क्लियर कट ये आ, करीब ये जो लेवल मैं ड्रॉ कर रहा हूँ करीब 435 का हम लोग को एक टारगेट मिल सकता है, जो कि बेस्ड ऑन market structures हम लोग को मिल सकता है करीब 458 के आसपास। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग थोड़ा वेट करेंगे कि अगर पुल बैक किस हिसाब से हो रहा है। अगर ये बियॉन्ड 50% होगा तो हम लोगों को इसके अंदर थ्री लेग करेक्शन भी देखने को मिल सकता है। तो हम लोग को थोड़ा वॉच करना पड़ेगा पेशेंटली कि इस स्टॉक के अंदर करेक्शन किस हिसाब से हो रहा है। तो इसके लिए मैं थोड़ा फिर से आ, मतलब इस बार ऑटो रिप्ले मोड ऑन करता हूँ। आप देखिए किस हिसाब से पैटर्न प्रिंट हो रहा है। अब देखिए इसके अंदर जो पुल बैक हम लोग को देखने को आ, मिला है, ये पुल बैक हम लोग थोड़ा भी मेज़र करेंगे। देखिए प्राइस के अंदर करीब फिफ्टी परसेंट का पुल बैक हम लोग को देखने को मिला है। तो फिफ्टी परसेंट पुल बैक देखने को मिला मतलब ये वन लेग करेक्शन नहीं होगा, हो सकता है हम लोग को टू लेग करेक्शन मिलेगा। तो इसीलिए हम लोग को थोड़ा प्रॉपर एंट्री कैंडल के लिए वेट करना पड़ेगा और Volume को भी थोड़ा इंटरप्रेट करना पड़ेगा। अब देखिए Volume प्रिंट होने के बाद धीरे धीरे इस Volume है, Volume थोड़ा रिड्यूस हो गया और हो सका कि थोड़ा बहुत इस, इस मतलब स्टॉक के अंदर एक आ, मतलब रेंज बाउंड ट्रेड हम लोग एक्सपेक्ट कर सकता है। और जैसे ही कोई इंक्रीज्ड Volume या प्रॉपर एंट्री कैंडल हम लोग को दिखाई देगा, हम लोग उसी हिसाब से इस ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं या इस ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकता है। तो इसके लिए हम लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और प्राइस एक्शन मैं बता देता हूँ, मान के चलिए ये जो अप मूव था और इस हिसाब से आप देखिए प्राइस के अंदर देखिए करेक्शन हम लोग को देखने को मिला, लेकिन कॉन्जिक्यूटिव नेक्स्ट डे में थर्ड डे में जो प्राइस ने प्रिंट किया है, इस जो इस प्राइस का मतलब ये जो सिक्स जैन का जो कैंडल का जो क्लोज था और इस कैंडल का क्लोज था करीब three seventy six point zero five और इस प्राइस ने ओपन किया है करीब थ्री सेवेंटी एट। तो इसके अंदर क्या है, जो बुलिश मोमेंटम है, बुलिश मोमेंटम अभी अभी भी बरकरार है। अगर मान के चलिए इस प्राइस के अंदर रियली कोई आ, मतलब बेरिश सेंटीमेंट कंटिन्यू रहता तो प्राइस जरूर ये जो आ, मतलब प्रीवियस डे का जो आ, मतलब क्लोजिंग हुआ था करीब three seventy six point zero five के आसपास, प्राइस को इस लेवल पे मतलब नाइन्थ जनवरी को जरूर इस लेवल से आ, मतलब बिलो दैट लेवल प्राइस को ओपन होना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। प्राइस प्री मतलब सिक्स जैन का जो कैंडल था और उस कैंडल का जो क्लोज था अबव दैट क्लोज प्राइस ने ओपन किया, तो प्राइस के अंदर बुलिश सेंटीमेंट अभी भी इंटैक्ट है और प्राइस हो सके थोड़ा बहुत पुल बैक मतलब रेंज बाउंड ट्रेड करने के बाद जरूर ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। और आप देखिए कि प्राइस ये जो आ, जो मूविंग एवरेज था तो above that moving average price print कर रहा है, तो हम लोग को थोड़ा आ, मतलब आ, थोड़ा पेशेंसली इस स्टॉक को थोड़ा वॉच करना पड़ेगा और प्रॉपर एंट्री कैंडल के लिए वेट करना पड़ेगा।
देखिए दोस्तों, अभी भी हम लोगों को कोई प्रॉपर एंट्री कैंडल अभी भी मिला नहीं और प्राइस धीरे धीरे नीचे की तरफ प्रिंट कर रहा है। लेकिन आप एक चीज़ देखिए, मार्केट का जो स्ट्रक्चर है, मार्केट का स्ट्रक्चर को रिस्पेक्ट करते हुए प्राइस ऊपर की तरफ फिर प्रिंट कर रहा है, तो हम लोगों को वेट करना पड़ेगा। और इस कैंडल को अगर आप मतलब थोड़ा वॉच करेंगे, आप देखिए इस कैंडल में हम लोग को Volume ज़्यादा दिखाई दे रहा है और कैंडल का साइज भी थोड़ा मतलब जो देखिए रीजनेबल कैंडल का साइज भी हम लोग को दिखाई दे रहा है। तो और भी थोड़ा कंफर्मेशन के लिए और भी एक दो दिन हम लोग को वेट करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि प्राइस के अंदर क्या मूव हम लोग को देखने को मिल रहा है। देखिए प्राइस इस लेवल से भी कोशिश किया था लेकिन अब सक्सेसफुली तोड़ नहीं पाया। और मैं जो बोला कि अगर बियॉन्ड फिफ्टी परसेंट कोई कैंडल के अंदर करेक्शन होता है तो उसमें आप आ, मतलब थ्री मतलब थ्री लेग करेक्शन हम लोग को देखने को मिल सकता है। और प्राइस देखिए फिर से पुल बैक मोड में चला गया और ये विद इन ट्रेडिंग रेंज के अंदर प्राइस प्रिंट कर रहा है। तो हम लोग को फिर से वेट करना पड़ेगा और हम लोग का जो व्यूज़ रहेगा, व्यूज़ थोड़ा बुलिश ही रहेगा। देखिए प्राइस इस लेवल पे विथ इंक्रीज्ड Volume प्राइस ने इस लेवल पे आ, मतलब क्लोजिंग किया है और ये जो Volume भी है, Volume भी इंक्रीज्ड हो गया। तो इस लेवल से हम लोग एंट्री मतलब हम लोग एग्जीक्यूट कर सकते हैं। प्राइस का जो क्लोजिंग था आ, करीब फोर हंड्रेड पॉइंट एटी फाइव, तो हम लोग फोर हंड्रेड वन के आसपास अगर कोई या तो four hundred above four hundred one के ऊपर अगर कोई एंट्री अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा तो हम लोग इस को मतलब एंट्री के हिसाब से क, मतलब कंसीडर कर सकते हैं। मान के चलिए मैंने इस इसको चार्ट को थोड़ा करीब फोर हंड्रेड थ्री या तो फोर फोर हंड्रेड थ्री या फोर हंड्रेड फोर के आसपास हम लोग इसको एंट्री का हिसाब से कंसीडर करेंगे। मैं थोड़ा लेवल को प्लॉट कर देता हूँ, आप देखिए। और अभी हम लोग देखेंगे कि ये जो हम लोग का जो टारगेट रहेगा करीब 435 से लेके 458, तो ये लेवल मतलब एग्जीक्यूट होता है कि नहीं। और ये जो प्राइस भी अगर एबव 404 अगर ओपन होगा तभी जाके हम लोग एंट्री को एग्जीक्यूट करेंगे। दोस्तों देखिए ये जो लेवल हम लोगों को ऊपर मतलब 404 के अबव ओपन हुआ है तो हम लोगों का मान के चलिए एंट्री ट्रिगर हो गया। अभी हम लोग को थोड़ा आ, मतलब टारगेट के लिए वेट करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि प्राइस प्रिंट हो रहा है कि नहीं। देखिए दोस्तों ये जो कैंडल मैंने फिर आपको बता रहा हूँ कि जैसे जिस दिन हम लोग एंट्री लिया है तो विद इन टू डेज़ के अंदर हम लोग का जो ये जो एंट्री मतलब जो टारगेट था, टारगेट अचीव हो गया, लेकिन जो एज पर मेजर टारगेट हम लोग का अचीव हो गया, लेकिन मार्केट स्ट्रक्चर के हिसाब से हम लोग को 458 टारगेट मिल सकता है। तो इसके लिए हम लोग ट्रेड को होल्ड भी कर सकता है या तो हम लोगों का जो मतलब मेजर टारगेट था इस लेवल से भी एग्जिट कर सकता है। इस it will be purely depends on you. तो आप किस हिसाब से ट्रेड को एग्जीक्यूट करना चाहता है या किस हिसाब से आपको ए, मतलब आप एग्जिट करना चाहता है। लेकिन मेरा रिक्वेस्ट ये है कि आप मार्केट स्ट्रक्चर को फॉलो कीजिएगा और अकॉर्डिंगली इस ट्रेड को आप इसी हिसाब से एंट्री या एग्जिट कीजिए। देखिए दोस्तों, मैंने जो प्राइस स्ट्रक्चर का आपसे डिस्कशन कर रहा था, आप देखिए कि प्राइस उसी हिसाब से पैटर्न को फॉलो किया और आप जो प्राइस जो प्रिंट कर रहे हैं, आप देखिए कि अकॉर्डिंगली हम लोग का जो मार्केट स्ट्रक्चर पहले से मतलब हम लोग प्लॉट करके रखा है, उस मतलब मार्केट स्ट्रक्चर का हिसाब से ही प्राइस प्रिंट हो रहा है और हम लोग को टारगेट उसी बराबर मिल रहा है। तो अगर हम लोग को अगर इस लेवल से करीब 404 से ले हम लोग अगर एंट्री लेते तो करीब हम लोग को 458 एज पर मार्केट स्ट्रक्चर के हिसाब से क्लियर कट हम लोग को ट्रेड मतलब पॉइंट मिल जाता था। लेकिन प्राइस के अंदर बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू है, तो प्राइस ये जो नेक्स्ट लेवल है करीब 558 520, तो 520 तक भी ये टच कर, कर जाएगा। देखिए 520 भी टच कर गया है। तो दोस्तों मेरा बोलने का मतलब क्या था कि किसी भी ट्रेड को अगर आपको एग्जीक्यूट करना है तो प्रॉपर आपको मार्केट स्ट्रक्चर को पहले प्लॉट करना पड़ेगा और सही एंट्री कैंडल के लिए वेट करना पड़ेगा विथ Volume. देखिए अगर आपको कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करना है पर्टिकुलरली swing trading, तो ज़्यादा आपको इंडिकेटर का पीछे भागना नहीं है। आप सिंपली जो प्राइस का जो spread है या तो Volume है और जो मार्केट स्ट्रक्चर है, इस market structures, price and volume, इस तीनों को अगर इनकॉर्पोरेट करके आप सिंपल तरीका से प्राइस को एनालिसिस करेंगे तो आपको एक मतलब अच्छा खासा एक आ, मतलब swing strategy मिलेगा। और उस based on that swing strategy अगर आप सेम स्ट्रैटेजी को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे तो कंसिस्टेंटली आप मार्केट से पैसा निकाल सकता है, मैं ये दावा से कह सकता हूँ। और आपको ज़्यादा मतलब कोई भी स्ट्रैटेजी का पीछे भागना नहीं पड़ेगा। आप अपना जो स्ट्रैटेजी है स्ट्रैटेजी को सिंपल रखिए, मेन market structures को सही आ, तरीका से एनालिसिस कीजिए और Volume को प्रॉपर एनालिसिस कीजिए, कैंडल को प्रॉपर एनालिसिस कीजिए और अकॉर्डिंगली आप अपना ट्रेड को एग्जीक्यूट कीजिए। तो दोस्तों आने वाले वीडियोस में आ, मैं आ, इस प्राइस स्ट्रक्चर के ऊपर या तो प्राइस एक्शंस के ऊपर और भी मैं वीडियो बनाऊंगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि पुल बैक ट्रेडिंग आपको किस हिसाब से लेना है और मैं आपको बताऊंगा कि पुल बैक ट्रेडिंग में भी क्या ट्रिक रहेगा और कि, मतलब जो भी सीक्रेट है मैं आपको बताऊंगा। अगर आप मेरा वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो ज़रूर मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक बटन को दबाना मत भूलिएगा। Till then bye bye, happy trading.